हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में फिर से एक बार। और मैं Suman Sister, आज के वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे पैरासीटामोल पीडियाट्रिक ओरल सस्पेंशन। ये पैरासीटामोल पीडियाट्रिक ओरल सस्पेंशन जो है बच्चों को फीवर के लिए, बुखार के लिए दी जाती है। अब हम आपको ये बताएंगे कि ये आपको बच्चों को बुखार में कितनी ड्रॉप देनी है और कितने साल तक के बच्चों को दे सकते हैं। तो देखिए ये जो ड्रॉप है ये जो नवजात शिशु होते हैं उनके लिए है। बेबियों की बेबी होते हैं, बिल्कुल छोटे बेबी, यानी कि जो नवजात शिशु होते हैं, न्यू बॉर्न बेबी होते हैं, एक से दो महीने तीन महीने तक के, उनके लिए ये जो ड्रॉप है आप यूज़ में ले सकते हैं। डॉक्टर भी इसे देने के लिए सलाह देते हैं और इसे प्रिस्क्रिप्शन पर लिखते हैं। तो इसका नाम वैसे आप PCM Drop के नाम से मेडिकल जनरल स्टोर से ख़रीद सकते हैं या Peracitamol Drop के नाम से भी इसे ले सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे हम इस बेबी ड्रॉप के बारे में आपसे बात कर रहे हैं, पैरासीटामोल पीडियाट्रिक ओरल सस्पेंशन के लिए। तो हम आपको बता दें कि आपको कितनी ड्रॉप देनी है और कितनी आपको घंटे से देनी है। तो यहाँ पे देखिए हम ये लिखा हुआ है पीसीएम और नीचे लिखा हुआ है ड्रॉप, और ये ड्रॉप आपने पढ़ लिया है। यहाँ पे देखिए इसमें कंटेंट्स लिखे हुए हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ ऐड है, क्या-क्या इसमें हमने ये टोटल क्या इसमें पैरासीटामोल कितना है। और तो ये है पंद्रह एम एल की टोटल Peracitamol Drop. और ये यहाँ पे इसकी ये एम आर पी रेट है सत्ताईस रुपये बाईस पैसे, साथ ही एक्सपायरी डेट है दिसंबर दो हज़ार तेईस। तो जब भी मेडिकल जनरल स्टोर से कोई भी मेडिसिन ख़रीदते हैं तो एक बार उसकी एक्सपायरी ज़रूर चेक कर लें। अभी हम आपको बॉक्स को खोल के दिखाते हैं। ये देखिए इसमें ये इस तरह से एक छोटी सी शीशी आती है जिसमें पंद्रह एम एल दवाई होती है और एक ही ड्रॉपर आता है जिससे बच्चे को ड्रॉप बाय ड्रॉप आप मेडिसिन दे सकते हैं। और जब भी इसका यूज़ करें इसको हिला करके यूज़ करना है, यानी कि आपको इसको हिलाना ज़रूरी है, हिला करके ही बच्चे को दे, मिक्स करके मेडिसिन को। और ये यहाँ पे यहाँ पे पूरा इसमें दे रखा है आपको किस तरह से रखनी है, किस तरह से कहाँ पे स्टोर करके रखना है इसको मेडिसिन को आपको। और ये देखिए छोटा सा बच्चा भी बना हुआ है और ये ड्रॉपर है। ड्रॉपर का अब ये देखिए यहाँ से यहाँ पे ये इसमें एम एल भी लिखे हैं, वो बड़े बच्चों के लिए हैं। तो अगर बड़ा बच्चा है तीन से चार महीने का तो आप ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल दे सकते हैं।
वन एम एल दे सकते हैं। और बिल्कुल छोटा न्यू बॉर्न बेबी है तो उसको आप पाँच ड्रॉप देनी ज़रूरी है, आप दे सकते हैं। और इस ड्रॉपर की सहायता से आप बच्चे को ड्रॉप बाय ड्रॉप मेडिसिन दे सकते हैं। और यहाँ पे इसमें देखिए निशान भी है और ये जो रबड़ है और इसको दबाना होता है इस और इसको डिप करना होता है नलकी को। उसके बाद में इसमें दवाई भर जाती है और दबाते दबाते आपको पाँच ड्रॉप नवजात शिशु न्यू बॉर्न बेबी को देनी होती है। तो यहाँ पे मैंने आपके साथ ये वीडियो शेयर किया है। छोटे बच्चों के लिए ये जो दवाई है हॉस्पिटल के अंदर भी हम लोग देते हैं और जो बच्चे होते हैं एक या दो दिन के, तो उनको जब भी फीवर होता है तो डॉक्टर हमें इसी के लिए गाइड करते हैं कि फाइव ड्रॉप्स आप बच्चे को दे दीजिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है पैरासीटामोल पीडियाट्रिक ओरल सस्पेंशन, यानी कि ये पीडियाट्रिक यूज़ करते हैं छोटे बच्चों के लिए। तो आपको मैंने यहाँ पे इसके बारे में पूरी जानकारी दी है। आपको पाँच ड्रॉप देनी है और आठ घंटे के अंतराल में आप इसको फिर से बच्चे को दे सकते हैं अगर उसे फीवर आता है तो। और फीवर चेक करके ही आप मेडिसिन दें। और ये दवाई बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही अच्छी है और घर में आप नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है इसका। पर फिर भी अगर बच्चे को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप एक बार डॉक्टर के ज़रूर दिखा लें। और नॉर्मली फीवर के लिए वैक्सीनेशन के बाद जो फीवर आता है उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक कर लें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर बेल आइकन बटन दबाते हैं तो आपको मेरी आने वाली वीडियो की जानकारी का नोटिफिकेशन पहले से ही मिल सकता है। और अगर मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं, वीडियो के अंदर आपको कुछ भी मेडिसिन में समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके ज़रूर पूछते हैं। और अगर आप मुझे कमेंट्स करके पूछेंगे तो मुझे बड़ी खुशी होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे एक नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में।